लाइट बन दो भई हाई यह क्यासी रोती है ना एक इतना दिखाए जाना है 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 सुभा उठके मुझे एक जगह जाना है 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 मैं अभी जा रहा हूं दोड़ा एक मेरी छोटी सी मीटिंग है मारते इक स्टेशन इस यमना बेंक है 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 लाइटिंग कैसे लग रिए पीचे तो यह सबना मैंने अपने यूट्यूब के फर्स्ट मंत के चैक से करीता है तो उसमें मेरे घर के लिए आज का अपिसोड थोड़ा डिफरेंट है मलब यह व्लॉग नहीं है एक डिसकॉशन है नहीं डिसकॉशन भी आप से तो आजना में जगा मिटिंग के लिए जा रहा था वीडियो प्रोड़क्शन से रिलेटिड मिटिंग थी ओ मिजे एक दम से स्ट्राइक किया कि क्यों न जिसको फॉलो करके मेरे most of the interviews बहुत अच्छे जाते हैं तो उसके लिए पहला पॉइंट है homework जब भी आप किसी interview के लिए जाते हो तो सबसे पहले आपको ना उस brand के बारे में जाना जरूरी होता है अपने बैंड बाजा वराद देखिए ए रनवीर सिंग ने भी उसमें वह करेंगे style में okay हमारे बारे में तो तुम detailed research करके आए हो I am impressed और जब interview के time पे आप interviewer को ही बताते हो उनके brand के बारे में और जब वो पूछते हैं कि आपको उनके brand के बारे में पता हो और आप बिल्कुल नेल बटा समनाटा हो जाते हो तो वो चीजना बहुत गलत होती है अग high salary expect करते हो तो at least आपको उस brand के बार में पहले से पता होना चाहिए कि वो brand क्या करता है और आप से क्या expectation लेके आपको बुलाया है उसने knowledge आप गेंद कर सकते हो उनके social media platform से instagram से उनके facebook से और उनकी website से जहां पर आपको complete information मिल जाएए और आपको पता से लेगा कि kind of work वो क्या करते हैं Pointing flaws in the company अगर आपको लगता है कि आप graphic designing के लिए जा रहे हो ठीक है या फिर video editing के लिए जा रहे हो तो उनका आपने पहले से काम देखा होगा तो आपको पता होगा कि क्या चीज है उनकी जो उन्होंने सही से की है और जो नहीं करी है अगर आपको लगता है कि उनकी editing में ये problem थी या उनकी की कोई video में ये एक design है जिसमें ये चीज़ कमी है वो आपको point out करना चाहिए interviewer को लगता है कि आप knowledgeable हो और आपने अच्छे से observe किया है उनके काम को keeping your portfolio at one place जब भी आप किसी interview में जाते हो और interviewer आपको कहते हैं कि आप अपना काम दिखाओ और अगर वहां पे आप उनको multiple whatsapp की chats और वहां से कोई photo निकालके जो आपने किसी की दोस्त को भीजा हो या फिर gallery में लग-अलग folder में आप जा जाके उनको एक वीडियो दिखा रहे हो उनको अपने एक design दिखा रहे हो तो वो ना बहुत जादे अलग-अलग जगा पी तो यह बहुत ज़रूरी है ताकि ना आप अपना time waste करो और ना इंट्रीवर का सबसे ज़्यादा ज़रूरी चीज़ है आपका confidence आपकी body language जब आप जाते हो और वहां का आप ऐसे पैठो के ना तो believe me मैंने इंट्रीव्यूस ली है वह बहुत लेकिन उसको ना थोड़ा control में रखो आप घर में पैक्टिस करके जा सकते हो लेकिन at the time of interview आप confident sound करो क्योंकि most of the time आपको ना company direct clients करती है और वो सिफ ग्राफिक डिजाइन अपनी हायर करना चाहती एक overall package हायर करती है जो client से meeting भी कर सके उनसे बात भी कर सके तो वहां पर conversation skill बहुत important है मैंने खुद अपने company के कहने पर safe or safe conversation skills पर बहुत लोगों को reject किया है अज अपना चमतकारी बैंड की लाया हां तो बात ऐसी है meeting मेरी हो गई बाकि meeting अच्छी थी show little but quality work जब भी आप interviewer के पास जाते हो और उनको ऐसे scroll करकर करके आपने project दिखाओगे तो उसका फायदा नहीं है ठीक है आप भले ही सिर्फ 5 या 4 या 8 जितने भी आपके best work है ना हमेशा सिर्फ उनको लेके जाओ और सिर्फ उनहीं को दिखाओ क्योंकिंके interviewer के सामने अगर लोगों से यह है कि जब भी आप अपने skills को grow कर रहे हो तो हमेशा सिर्फ एक skill पर स्टिक हो ना क्योंकि आज कल ब्रैंड मुल्टिपल लोगों को hire करने से जादा believe करती है कि एक इंसान को hire करे जिसे और भी जीज़े आती हूं तो always try कि आप अपने एक skill को major level पर grow करो और बा और client interviews से देखा है इन ही reasons की वज़े से मेरी first job में मुझे approximately 500 लोगों में से select किया गया था और बागी यह जो light देख रहो ना अब अगर आपको सस्ते में चाहिए ना तो सबसे best places के लिए भगरे place market वहां से सस्ती और अच्छी lights यह वाली कहीं नहीं मिलती और जो मैं YouTube के first earning के बारे में बात करता था वह मजाग था ठीक है मेरे पास अभी कोई हैसा यूट्यूब से चेक नहीं आया है आया है आप बुझा गजा रहे है अलेख मोहत स्लाम अलेकूर आप यह देता है मेरा अब साथ मेरा अब बताव कमाई आप कि अब बताव कमाई आप